हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल में। बात करेंगे इस वीडियो में शाला दर्पण व विद्यार्थियों की मासिक उपस्थिति को लेकर बीकानेर द्वारा ऑर्डर जारी किया गया है समस्त पीओ, यूसीओ, समस्त संस्था प्रधान राजकीय विद्यालयों के लिए। तो बीकानेर द्वारा ऑर्डर जारी किया गया है कि शाला दर्पण पर विद्यार्थियों की मासिक उपस्थिति किस प्रकार दर्ज करें, इसी को लेकर इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन है सभी शिक्षक साथियों के लिए। तो चलिए देखते हैं इस वीडियो को। पहली बार है तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, आगे भी अपडेट्स एजुकेशन रिलेटेड मिलते रहेंगे। तो विद्यार्थियों की मासिक उपस्थिति के संबंध में स्पष्टीकरण दिया गया है शिक्षा विभाग द्वारा, जिसमें बताया गया है कि आगामी तीन माह के लिए शिक्षण कार्य योजना के संबंध में दिशा निर्देश जारी किए गए थे। इसी क्रम में विद्यालय में उपस्थित हो रहे विद्यार्थियों की उपस्थिति भी है अब शाला दर्पण पर मासिक उपस्थिति मॉड्यूल के माध्यम से अपडेट करनी है, ऐसा निर्देशित किया गया है। तो आ, कक्षा नौ से बारह है, कक्षा छः से आठ है, एक से पाँच के विद्यालय अलग अलग डेट के हिसाब से खुले हैं और उनके हिसाब से उनको अब प्रत्येक मास जो है यानी प्रत्येक महीने जो है शाला दर्पण पर उपस्थिति अपडेट करनी है विद्यार्थियों की। तो पहली बार शाला दर्पण पर अंकन करना एक अक्टूबर से है, नौवीं से बारहवीं के विद्यार्थियों के लिए है और अक्टूबर माह तक के कार्य दिवस बताए गए हैं बाईस। इसके साथ ही छः से आठ तक की जो है मासिक उपस्थिति मॉड्यूल में शाला दर्पण अपडेट करनी है वो है पाँच अक्टूबर से है। आ, कुल अक्टूबर तक के कार्य दिवस बताए गए हैं तेरह है। और इसी प्रकार कक्षा एक से पाँच के विद्यालय हैं वो खुले हैं और उनको जो प्रथम बार अंकन करना है शाला दर्पण दस अक्टूबर तक है। प्रथम बार शाला दर्पण में अंकन है दस अक्टूबर तक और अक्टूबर तक के कार्य दिवस ग्यारह दिखाए गए हैं। अब इसकी उपस्थिति को लेकर जो है उदाहरण सहित इसमें समझाया गया है किस प्रकार से हमें फील करना है शाला दर्पण पर। शाला दर्पण पर मासिक उपस्थिति मॉड्यूल में माहवार उपस्थिति हमें भरकर सेव करने की व्यवस्था की गई है और इसमें उपस्थित अपडेट करने तो निम्न अनुसार प्रक्रिया जो है हमें की जानी है। तो माहवार यानी प्रत्येक महीने की उपस्थिति हमें फीड करनी है मासिक उपस्थिति मॉड्यूल में। सबसे पहले कक्षा नौ से बारह के विद्यार्थी के लिए एक सितंबर से कोविड की गाइडलाइन के अनुरूप जो है विद्यालय नियमित शिक्षण है आरंभ हो चुका है। इन कक्षाओं की उपस्थिति एक अक्टूबर तक अपडेट की जानी है। ध्यान रखें एक सितंबर से एक अक्टूबर तक की, यानी कि कुल एक महीने की मासिक उपस्थिति हमें लगानी है। इसमें सितंबर माह के अलावा एक दिन अक्टूबर माह का भी शामिल है। तो यहाँ क्लियर किया गया है एक सितंबर से एक अक्टूबर तक का, तो एक अक्टूबर यानी एक दिन अक्टूबर का भी शामिल है। अतः दिनांक दो अक्टूबर को तीस सितंबर तक के कुल कार्य दिवसों की गणना करते हुए इन्हें सितंबर माह के कुल कार्य दिवस में सेव करना है और सितंबर माह में प्रत्येक छात्र की कुल उपस्थिति की गणना कर कार्य दिवस के रूप में भरकर इनको सेव करना है। इसी प्रकार अक्टूबर माह के कुल कार्य दिवस में केवल एक भरकर ही सेव करने के उपरांत प्रत्येक विद्यार्थी के अक्टूबर माह में एक अक्टूबर तक की उपस्थिति सेव करना है, क्योंकि अक्टूबर में एक दिन होगा तो अक्टूबर माह में कुल कार्य दिवस में केवल एक भरकर सेव करना है और प्रत्येक विद्यार्थी की अक्टूबर माह में एक अक्टूबर तक की उपस्थिति सेव करना है। अब उदाहरण सहित इसको समझाया गया कक्षा नौ से बारह के लिए, यानी एक माह की उपस्थिति कैसे फीड करनी है। जैसे उदाहरण के लिए कक्षा दस का छात्र है, उसकी मासिक उपस्थिति एक अक्टूबर को निम्न अनुसार दर्ज करनी है। जैसे कि सितंबर में कुल कार्य दिवस हो गए उसके पच्चीस उदाहरण स्वरूप, विद्यार्थियों की कुल उपस्थिति रही उसके अठारह कार्य दिवसों में। अक्टूबर में जो है एक तारीख को उसके कार्य दिवस में आएगा एक और विद्यार्थी की कुल उपस्थिति भी आएगी एक। ये कक्षा दस के लिए बताया गया है। अब इसी प्रकार से कक्षा छः से आठ तक के विद्यार्थियों के लिए भी बताया गया है कि उपस्थिति किस प्रकार दर्ज करनी है, कि उनको बुलाया गया था नियमित अध्ययन के लिए विद्यालय में 20 सितंबर से कोविड की गाइडलाइन के अनुरूप नियमित विद्यालय आरंभ हो चुका है कक्षा छः से आठ का 20 सितंबर से। तो कक्षा छः से आठ तक के लिए सितंबर माह में कुल कार्य दिवसों की संख्या 20 से 30 सितंबर तक गिननी है। तो छः से आठ तक के कुल कार्य दिवस आपको निकालें सितंबर में 20 से 30 सितंबर तक और अक्टूबर माह में 1 से 5 अक्टूबर तक कुल कार्य दिवसों की संख्या भरी जानी है। इसी के अनुसार सितंबर और अक्टूबर में यानी 5 अक्टूबर तक जो निकालनी है आपको अटेंडेंस प्रत्येक विद्यार्थी की कुल उपस्थिति भी दर्ज की जानी है। तो कुल सितंबर में हो गए 20 से 30 सितंबर तक और अक्टूबर के हो गए आपके 1 से 5 अक्टूबर तक कुल कार्य दिवसों की संख्या भरी जानी है। और इसमें भी उदाहरण सही समझाया गया है कि कक्षा सात के किसी विद्यार्थी की उपस्थिति जैसे छः दस को निम्न अनुसार दर्ज करनी है। सितंबर में कुल कार्य दिवस हो गए उदाहरण स्वरूप दस, तो उपस्थिति रही विद्यार्थी की आठ और अक्टूबर में कुल कार्य दिवस हो गए चार और विद्यार्थी की उपस्थिति रही कार्य दिवसों में दो। इसी प्रकार कक्षा एक से पाँच के विद्यार्थियों के लिए भी नियमित शिक्षण आरंभ हो चुका है विद्यालय में सत्ताईस सितंबर से कोविड की गाइडलाइन के अनुरूप। ऐसे में कक्षा एक से पाँच के लिए सितंबर माह में कुल कार्य दिवसों की संख्या जो है सत्ताईस से तीस सितंबर तक की जाएगी गणना और अक्टूबर माह में एक से दस अक्टूबर तक जो है वो भी शामिल किया जाएगा। कुल कार्य दिवसों की संख्या बढ़ी जानी है। तो कक्षा एक से पाँच तक के लिए सितंबर में कुल कार्य दिवस हो जाएंगे सत्ताईस से तीस तक के और अक्टूबर में हो जाएंगे एक से दस अक्टूबर तक भरना है कार्य दिवस। उसी के अनुसार सितंबर और अक्टूबर में दस अक्टूबर तक प्रत्येक विद्यार्थी की कुल उपस्थिति भी दर्ज की जानी है। अब कक्षा पाँच के किसी विद्यार्थी की उपस्थिति जैसे ग्यारह अक्टूबर को निम्न अनुसार दर्ज करनी है, जैसे कि सितंबर में कुल कार्य दिवस थे, कुल कार्य दिवस जैसे चार थे, उदाहरण के स्वरूप विद्यार्थियों की उपस्थिति कार्य दिवसों में रही है जैसे दो और अक्टूबर में कार्य दिवस थे जैसे सात, तो उसकी विद्यार्थी की उपस्थिति रही है छः। इस प्रकार से आपको फीड करना है। तो उपरोक्त जारी दिशा निर्देश कक्षा और निर्धारित तिथियों को उपस्थिति भरकर सेव करनी है। अक्टूबर माह की समाप्ति पर एक नवंबर को कुल कार्य दिवस पुनः एडिट करते हुए अक्टूबर माह के कुल कार्य दिवस भरकर सेव करें। यहाँ इंपॉर्टेंट निर्देश दिए गए हैं कि अक्टूबर माह की समाप्ति पर एक नवंबर को कुल कार्य दिवस पुनः एडिट करते हुए अक्टूबर माह के कुल कार्य दिवस आपको भरकर सेव करें, सेव करना है। प्रत्येक विद्यार्थी की उपस्थिति आपको अपडेट करनी है और ये कार्य सत्र पर्यंत, सत्र पर्यंत रहेगा। प्रत्येक माह की समाप्ति पर हर महीने शालादर्पण के मासिक उपस्थिति मॉड्यूल में उपस्थिति को अपडेट करना है। तो ये महत्वपूर्ण इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं आज शिक्षा विभाग द्वारा। और बाकी ये जो ऑर्डर पहले ही जारी कर दिए गए हैं, कक्षा शिक्षण आरंभ हो रहा है, तीन माह की शिक्षण कार्य योजना पहले ही जारी कर दी गई है विद्यार्थियों की उपस्थिति को लेकर है है या चाहे वो अन्य विभिन्न प्रकार के प्रवेशोत्सव है, वर्कबुक है, ब्रिज कोर्स कराना है, सभी के लिए अलग-अलग पहले से ही ऑर्डर जारी किया जा चुका है। तो ये इंपॉर्टेंट अपडेट आप सभी शिक्षक साथियों के लिए उपस्थिति को लेकर।